Hey guys welcome back to the channel super sonic Ford भले ही इंडिया से चली गई हो बट आज भी बहुत सारे इंडियंस ऐसे हैं जो कि फोर्ड को बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं और बहुत ही ज़्यादा याद करते हैं। और ऐसा इसलिए है क्योंकि इन्होंने अपनी गाड़ियाँ ऐसी ऐसी दी हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा माइंड ब्लोइंग है। फोर्ड एंडेवर को तो आप सभी जानते हो, बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं बट उन्हीं में से एक गाड़ी और आती है, अगर आप एक ऑफ़ रोड पर्पज़ के लिए कोई गाड़ी देख रहे हो ना तो ये आप लोगों के लिए one of the best car हो सकती है। जी हाँ दोस्तों फोर्ड की ब्रोंको इस गाड़ी का नाम सुनते भाई ऑफ़ रोडिंग का ऐसा आपको चस्का लगेगा ना कि आप लोग खुद ही समझ सकते हो, कहीं पर भी इस गाड़ी को ले जाओ, कहीं नहीं फंसेगी, कहीं पे भी कुछ भी जो है नहीं होने वाला, हर जगह से निकलने की कैपेबिलिटी आपको ऑफर करती है। और ये गाड़ी आपको टू डोर फोर डोर में भी अवेलेबल मिल जाती है। गाड़ी के अंदर 2.3 लीटर का इंजन 2.7 लीटर का इंजन मिल जाता है, जो कि लगभग 310 एचपी तक का पावर और लगभग पाँच न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जो है वो जनरेट करके देता है। अभी हाल ही में न्यूज़ भी आई थी कि फोर्ड जो है वो वापसी कर रहा है इंडियन मार्केट के अंदर तो मैं भी शायद आपको ये गाड़ी देखने को मिल सकती है, बट अब कहाँ तक कितना सच है ये तो आप लोगों को मालूम ही होगा। बात करिए अगर इस गाड़ी के प्राइस के बारे में तो देखो इंडिया में गाड़ी कभी आई नहीं है, कुछ लोगों ने अगर इंपोर्ट करा ली हो तो बात अलग है, बट इस गाड़ी की अगर मैं कॉस्ट के बारे में बात करूँ तो लगभग ये गाड़ी आप लोगों को बयालीस लाख रुपए के आसपास में कॉस्ट करेगी या फिर उससे भी ज़्यादा कर सकती है। खैर वो सारी चीज़ें छोड़ते हैं, बात करते हैं इन सारे के सारे दस क्रैशेस के बारे में और कैसा इसने परफॉर्म किया एक्सीडेंट में, उन सारी चीज़ों के बारे में भी आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। नंबर वन क्रैश, यूएसए का ये क्रैश है जो कि अट्ठाईस सितंबर 2021 में होता है। कोलोराडो बियर पास के पास में ये एक्सीडेंट होता है। बेसिकली ये क्रैश होने का मेन रीजन क्या रहता है, अब भाई जब आपके पास एक ऑफ रोडिंग जैसी गाड़ी हो, अगर आप महिंद्रा थार जैसी गाड़ी लेकर के भाई ऑफ रोडिंग ना करो तो उसका मजा ही क्या। यहाँ पे भी यही चीज़ होती है, एक ग्रुप जो कि खूब सारी कार लेकर के ऑफ रोडिंग करने के लिए जा रहा होता है एक माउंटेन पे और वहाँ पर ऑफ रोडिंग कर रहा होता है, और जो लेडीज गाड़ी को चला रही होती है भाई उससे ना गाड़ी जो है वो कंट्रोल नहीं होती है और एक जगह ऐसे आकर के वो खाई में जो गाड़ी है वो गिर जाती है। यहाँ पर अगर आप लोग कार को देखोगे तो पूरी तरीके से तहस नहस हो चुकी है और जो लेडीज गाड़ी को चला रही थी वो भी काफी बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाती है इस एक्सीडेंट के अंदर। बट भाई फोर्ड ब्रोंको को मानना पड़ेगा कि अगर बिल्ड क्वालिटी हो तो इस जैसी गाड़ी की, इस गाड़ी को देख करके आपको लगता है कि इसके अंदर जो बैठे हुए ड्राइवर होगा वो बच पाया होगा, बट यहाँ पर जो है वो लेडीज इंजर्ड जरूर हो जाती है बट उसकी जान जो है वो बच जाती है। कार को अगर आप देखोगे तो टोटली पूरी तरीके से डैमेज हो चुकी है। Next number two, New Mexico hills का ये एक्सीडेंट है। 8 जून 2021 में ये एक्सीडेंट होता है। अब जैसा मैंने आपको बताया कि भाई फोर्ड ब्रोंको लेकर के अगर आप ऑफ रोडिंग ना करो तो फायदा ही नहीं है। यहाँ पे भी एक्जैक्टली यही होता है, कुछ लोग जो कि ब्रोंको से भाई थोड़ा बहुत ऑफ रोड करने की कोशिश कर रहे होते हैं, बट नॉर्मली होता क्या है वो ऑफ रोडिंग करते करते उनसे एक मिस्टेक हो जाती है, जिस, जिससे ये जो गाड़ी है भाई एक जगह से मिस्टेक हो जाती है, जिसकी वजह से जो गाड़ी है वो रोल्ड ओवर हो जाती है। खैर वो बहुत ज़्यादा ऊंचाई से नहीं गिरती, नॉर्मली ऊंचाई से गिरती है, बट यहाँ पर आप लोग देख सकते हो गाड़ी के अंदर आप लोगों को डैमेजेस जो है वो देखने को मिल रहे होंगे। गाड़ी के अंदर जितने भी बंदे रहते हैं भाई वो बिल्कुल ही सेफ रहते हैं, उन्हें कुछ भी खास इंजरीज जो है वो नहीं आती है। बाद में वो फटाफट से पुलिस और बाकी लोगों को कॉल करते हैं जो कि वहाँ पे फटाफट रेस्क्यू करने के लिए उन लोगों को पहुंचते हैं और फटाफट से वहाँ से गाड़ी को जो है वो निकाल देते हैं। नेक्स्ट नंबर थ्री, ये एक्सीडेंट भी टेक्सास का है जो कि सत्ताईस फरवरी 2023 में होता है। अब ये कॉलिजन आप लोग देख करके समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा भयानक हुआ है, मतलब एक गाड़ी इतनी ज़्यादा हैवी और पूरी तरीके से पलट चुकी है, और अगर आप दूसरी तरफ देखोगे तो एक सेडान जिसमें आप लोगों को डैमेजेस जो है वो देखने को मिल रहे होंगे। यहाँ पर होता क्या है, एक मॉल से जो ये गाड़ी रहती है यानी ब्रोंको, वो निकलती है और वो जो है रोड पर एकदम से चली जाती है। जो ब्रोंको का ड्राइवर रहता है वो बिल्कुल भी एक बार भी जो है लेफ़्ट राइट नहीं देखता कि कोई गाड़ी आ तो नहीं रही है। यहाँ पर ब्रोंको वाले की गलती की वजह से पूरा का पूरा हादसा होता है। और उसी के साथ अगर मैं बात करूँ यहाँ दूसरी गाड़ी के बारे में तो यहाँ पर जो आप सडन देख रहे हो वो भी काफ़ी ज़्यादा स्पीड में रहती है और वो सीधा आकर के ब्रोंको को जो है वो हिट कर देती है। इस एक्सीडेंट के अंदर जो ब्रोंको रहती है भाई वो पूरी तरीके से मतलब पलट जाती है। और यहाँ पर अगर आप सडन को देखोगे तो उसके अंदर भी आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा डैमेजेस जो है वो मिल रहे होंगे। खैर यहाँ पर किस्मत काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है कि जितने भी लोग ब्रोंको के अंदर बैठे रहते हैं भाई उनको कुछ भी नहीं होता। जो सडन में बंदा बैठा रहता है उसको थोड़ा बहुत हेड में इंजरीज जो है वो आ जाती है, बट वो भी बिल्कुल ही सेफ़ रहता है। बाद में उसको हॉस्पिटल लेकर के जाया जाता है और सारी चीज़ें जो है वो सही रहती हैं। यहाँ पर भाई मैं कहूँगा ब्रोंको वाले की गलती है। आप लोग भी जब भी कभी हाईवे ज्वाइन करो या फिर किसी भी किसी भी रोड को ज्वाइन करते हो, आप घर से निकले, गली से निकले, तो भाई एक बार लेफ़्ट राइट ज़रूर देख लो कि कोई गाड़ी तेज़ी में तो नहीं आ रही, क्योंकि रोड पर तो नॉर्मली सबको यही लगेगा कि हम रोड पर जा रहे हैं तो भाई कोई भी नहीं आएगा, आराम से हम गाड़ी जो है वो निकाल सकते हैं। बट काफ़ी बार ऐसी कंडीशन हो जाती है कि एकदम से गाड़ी आ जाती है तो भाई ब्रेक करने का भी टाइम नहीं मिलता और सीधा गाड़ी जो है वो हिट हो जाती है। नेक्स्ट नंबर फोर, तीन अक्टूबर दो हज़ार तेईस का ये एक्सीडेंट है, जहाँ पर एक पुलिस ऑफिसर जो कि अपनी गाड़ी लेकर के जा रहा होता है और यहाँ पर होता क्या है, एक बंदा जो कि अपोजिट डायरेक्शन से एकदम से जो है वो कट मार देता है, उसको बचाने के चक्कर में जो ये बंदा रहता है भाई काफ़ी पैनिक ब्रेकिंग करता है और उसके पीछे जो है लाइन से काफ़ी ज़्यादा गाड़ी आ रही होती हैं, तीन चार पिकअप और रहते हैं जो कि आपस में ही यहाँ पर भिड़ जाते हैं। यहाँ पर पैनिक ब्रेकिंग करने की वजह से ये पूरा का पूरा हादसा होता है और लगभग तीन से चार गाड़ियाँ जो है वो आपस में हिट हो जाती हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस लिस्ट के अंदर आपको ब्रोंको भी देखने को मिलेगी, कुछ और पिकअप ट्रक्स भी हैं जो कि आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहे होंगे जो कि अच्छे खासे तरीके से डैमेज हो गए हैं। किसी का बोनट पिचक गया है, किसी का जो है टेल गेट पिचक गया है, तो यहाँ पर काफी ज्यादा नुकसान जो है वो हो गया है। किसी और की बेवकूफ़ी की वजह से ये सारी की सारी गाड़ियां जो है वो डैमेज हो गई हैं। खैर इस एक्सीडेंट में बहुत ज्यादा स्पीड में सारी गाड़ियां नहीं रहती, बट फिर भी यहाँ पर अगर आप डैमेजेस देखोगे तो अच्छा खासा डैमेज आया है और जितने भी लोग रहते हैं कुछ लोग जो है वो इंजर्ड हो जाते हैं, बट किसी को भी जो है मेजर इंजरीज नहीं आती है, बिल्कुल माइनर इंजरी रहती है जो कि बाद में हॉस्पिटल जाने के बाद सब कुछ चीजें जो है वो सही हो जाते हैं। बाद में जब पुलिस रहती है भाई इन्वेस्टिगेशन करती है, चेक करती है सारे के सारे कैमरे की कौन सी गाड़ी नंबर प्लेट थी, कहाँ का एड्रेस है, और बाद में मे बी शायद उसको सजा भी जो है वो मिली हो, बिकॉज ये इंडिया तो बिल्कुल भी नहीं है भाई। अगर आप इंडिया को छोड़ के बाहर देखते हो तो भाई वहाँ पर स्ट्रिक्टनेस जो है वो काफी ज्यादा रहती है कि कोई भी रूल और रेगुलेशन को जो है अगर फॉलो नहीं करता तो उसको अच्छी खासी पनिशमेंट जो है वो दी जाती है। तो क्या ऐसा रूल इंडिया के अंदर भी होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, आप मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताना। नेक्स्ट नंबर फाइव, एक जून दो हज़ार बाईस में एक्सीडेंट होता है। एक ओल्ड फीमेल ड्राइवर जिसको उसके हस्बैंड जो है वो गाड़ी गिफ्ट करते हैं, लगभग दस से पंद्रह दिन पुरानी ये गाड़ी रहती है Ford ब्रोंको। और यहाँ पर नॉर्मली क्या होता है, जो ये लेडी रहती है वो नॉर्मली अपने रास्ते में जा रही होती है, इनके यहाँ पर कोई भी गलती नहीं रहती, बट एक अपोजिट साइड से जो गाड़ी आ रही होती है उसमें जो बंदा बैठा रहता है वो ड्रिंक एंड ड्राइव करके गाड़ी को चला रहा होता है। और भाई जब आप ड्रिंक एंड ड्राइव करके चलाओगे तो आपको खुद को मालूम है कि कुछ भी आप लोगों को पता नहीं होता कि आप कहाँ गाड़ी लेकर के चल रहे हो, रोड पे चल रहे हो, फुटपाथ पे चल रहे हो। और इंडिया के अंदर तो आए दिन ऐसे केसेस जो हैं वो आप लोगों को देखने को मिलते ही हैं। तो यहाँ पे भी क्या होता है, जो ड्रंक ड्राइवर रहता है वो सीधा ला करके गाड़ी जो है अपोजिट डायरेक्शन से सीधा ला करके ब्रोंको में हिट हो जाता है। कहना पर अगर आप ब्रोंको को देखोगे तो उसमें भी आपको अच्छा खासा डैमेज देखने को मिल रहा होगा, तो स्पीड का अंदाजा आप लोग लगा सकते हो। और उसी के साथ यहाँ पर अगर मैं कार के बारे में बात करूँ तो कार का भी जो हुलिया है वो काफी ज्यादा बिगड़ गया है।
यहाँ पर जो ये लेडी रहती है, जो ब्रोंको में रहती है भाई, उनको थोड़ी बहुत इंजरीज आती है बट जो ड्राइवर जो ड्रिंक एंड ड्राइव करके चला रहा होता है, ना तो उसने सीट बेल्ट पहनी होती है, ना ही कोई भी मतलब चीज़ें लगा रखी होती हैं, और यहाँ पर जैसी एक्सीडेंट होता है, जो उस बंदे का सर रहता है, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इंजरीज जो है वो आ जाती हैं। बाद में जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है तो भाई उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। मे बी शायद उस पर काफ़ी ज़्यादा पेनल्टीज और फाइन जो है वो लगाया गया होगा, और ऐसा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि लोग ऐसी गलतियाँ बिल्कुल भी ना करें। यहाँ पर किसी लेडीज़ की कोई भी गलती नहीं बट उसके बावजूद भी उसको अपनी गाड़ी का नुकसान जो है वो झेलना पड़ा। अगर वो बंदा ड्रिंक एंड ड्राइव करके नहीं चला रहा होता तो ऐसा कुछ होता ही नहीं। नेक्स्ट नंबर सिक्स, उनतीस दिसंबर 2022 में एक्सीडेंट होता है एक हाई स्पीड ब्रोंको जिसका ये एक्सीडेंट हो जाता है। बेसिकली ये टू डोर ब्रोंको रहती है। अब आपको मालूम होगा कि भाई जितनी भी एसयूवीज टाइप की गाड़ी रहती है ना, मोस्टली ऑफ the time उनके अंदर जो बॉडी रोल रहता है ना वो बहुत ही ज़्यादा रहता है। और यहाँ पे भी यही चीज़ होती है, ये जो बंदा रहता है इस गाड़ी को बहुत ज़्यादा तेज चला रहा होता है और एकदम से एक जगह पे कट मार देता है, जिससे गाड़ी जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से अनकंट्रोल हो जाती है और लगभग पाँच से छह बार जो है वो रोल ओवर होती है। खैर यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी अच्छी होने की वजह से एक चीज़ का फायदा मिल जाता है कि देख करके लग नहीं रहा कि ये गाड़ी पाँच छह बार पलटी है, बट यहाँ पर अगर आप अलॉय व्हील्स पे और बाकी सारी चीज़ों पे नजर डालोगे तो वो काफ़ी बुरी तरीके से टूट गए हैं। इस गाड़ी के अंदर जितने भी लोग बैठे रहते हैं वो बिल्कुल ही सेफ रहते हैं, हल्की फुल्की माइनर इंजरीज आती है, बट यहाँ पर अगर आप कार की बॉडी देखोगे तो वो काफ़ी बुरी तरीके से जो है यहाँ पर डैमेज हो चुकी है। तो बिल्ड क्वालिटी के बारे में आप लोगों को क्या मानना है कि ब्रोंको की बिल्ड क्वालिटी कैसी होगी? भाई मुझको लगता है कि अगर आप किसी गाड़ी को चालीस बयालीस लाख रुपए दे रहे हो तो भाई टॉप नॉच जो है वो कहीं ना कहीं फीचर जो है वो मिलेंगे ही मिलेंगे इन गाड़ियों में। और ब्रोंको के अगर मैं वैसे प्राइस के बारे में बात करूँ तो लगभग आप लोगों को तीस बत्तीस लाख रुपए की अंदर देखने को मिल जाती है। बट यहाँ पर इंडिया के अंदर आते आते भाई यहाँ पर आप लोगों को इंपोर्ट ड्यूटी देने के चक्कर में, बहुत ज़्यादा टैक्सेस लगने के चक्कर में ये गाड़ी जो है वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली जो है वो पड़ जाती है। नेक्स्ट नंबर सेवन, उनतीस मार्च दो हज़ार तेईस में एक्सीडेंट होता है फोर्ड ब्रोंको जो कि काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में चलाई जा रही होती है एक लेडी के द्वारा। और यहाँ पर थोड़ा सा अगर आप लोग देखोगे इमेजेस में आप लोगों को देख के समझ में आ रहा होगा कि ये थोड़ी गली टाइप का ही है, यहाँ पर कहीं पे भी चौराहे निकले हैं। तो भाई ऐसी जगहों पे आप लोग भी गाड़ी जो है वो ज़्यादा फास्ट मत चलाया करो। सडनली एक गाड़ी अगर अपोजिट साइड से आ जाएगी तो एक तो सबसे पहली बार ब्लाइंड स्पॉट रहते हैं जो कि आप लोगों को देख नहीं पाएंगे। और यहाँ पे भी यही चीज़ होती है, जैसी ये गाड़ी एक जगह से निकलती है अपोजिट साइड से आप अपोजिट गली से कह सकते हो, एकदम से एक और गाड़ी आ जाती है जो कि सीधा जो है ब्रोंको को हिट करती है। तो यहाँ पर जो है अच्छा खासा डैमेज जो है दोनों ही गाड़ियों में है और जो ब्रोंको रहती है वो उछल करके दूसरी गाड़ियों को भी यहाँ पर जो है वो बुरी तरीके से डैमेज कर देती है। खैर गाड़ी के अंदर बैठे जितने भी लोग रहते हैं वो बिल्कुल ही सेफ रहते हैं, उन्हें कुछ भी नहीं होता। Next number eight, Lexus versus Bronco. यहाँ पर इक्कीस अप्रैल दो हज़ार तेईस में ही एक्सीडेंट होता है। ब्रोंको ड्राइवर जो रहता है वो नॉर्मली अपने रास्ते में जा रहा होता है बिल्कुल स्पीड लिमिट के अंदर। जो लेक्सस वाला बंदा रहता है वो भी अपनी लिमिट, स्पीड लिमिट के अंदर रहता है, बट ब्रोंको वाला जो ड्राइवर रहता है वो एकदम से यू टर्न लेने की कोशिश करता है और सामने से जो लेक्सस है वो थोड़ी सी स्पीड में आ जाती है और वो दोनों ही जो है वो आपस में कोलाइड हो जाते हैं। खैर ये बहुत ज़्यादा स्पीड में एक्सीडेंट नहीं होता, आप लोग देख करके समझ सकते हो। बट यहाँ पर अगर आप लोग ब्रोंको को देखोगे तो उसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा डैमेजेस नहीं मिलेंगे, बट यहाँ पर अगर आप सेडान को देखोगे तो उसकी हेडलाइट, बम्पर, हुड, यहाँ पर अच्छा खासा डैमेज जो है वो आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। गाड़ी के अंदर दोनों ही जो गाड़ी के अंदर बैठे लोग रहते हैं वो बिल्कुल ही सेफ रहते हैं, उन्हें कुछ भी नहीं होता। Next number nine, motorcycle versus Bronco. एक ड्राइवर जो कि अपनी ब्रोंको लेकर के रास्ते में जा रहा होता है और एक चौराहे पे क्या होता है कि वो गाड़ी लेकर के एकदम से निकलने की कोशिश करता है, मतलब बिना अगल बगल देखे कि कोई आ रहा है, कोई नहीं आ रहा है। यहाँ पर होता क्या है, जैसे ही वो चौराहे के बीच में पड़ता है, साइड से एक गाड़ी जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्पीड में आकर के जो ब्रोंको है उसको हिट कर देती है। यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो बाइक जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है और ब्रोंको के अंदर भी अच्छा खासा डैमेज जो है वो आ गया है। यहाँ पर जो सारी गलती रहती है वो रहती है ब्रोंको ड्राइवर की। मतलब वो एकदम से चौराहे के ऊपर जब भी आप लोग जाओ तो भाई थोड़ा सा इधर उधर देख करके ही हमेशा रोड को क्रॉस करो। अगर आपको गाड़ी भी लेकर के जानी है तो वहाँ पर थोड़ी सी स्पीड स्लो रख लो ताकि दूसरे की भी जान को जो है वो खतरा ना हो। इस एक्सीडेंट के अंदर भाई अनफॉर्चुनेटली जो मोटरसाइकिलिस्ट रहता है उसकी डेथ हो जाती है ऑन the spot. और यहाँ पर अगर कार ड्राइवर को देखोगे तो उसको भी थोड़ी बहुत इंजरीज जो है वो आ जाती है। नेक्स्ट और last number ten, red Bronco versus truck crash. Bronco वाला जो बंदा रहता है वो बेसिकली अपने सिंगल लेन रोड पे जा रहा होता है और वो एक गाड़ी को ओवरटेक करने की कोशिश करता है अपोजिट लाइन में घुस करके। अब भाई आपको मालूम है सिंगल लेन रोड पे अगर आप लोग चल रहे हो तो आप लोगों को काफी कम चांसेस रहते हैं कि आप ओवरटेक कर पाओ, बट यहाँ पर क्या होता है ये बंदा जबरदस्ती ओवरटेक करने की कोशिश करता है और जैसे ही अपोजिट डायरेक्शन में अपनी गाड़ी लेकर के जाता है सामने से एक ट्रक जो है वो सीधा इसको हिट कर देता है। राइट साइड से अगर आप लोग देखोगे तो ब्रोंको का जो है काफी बुरा हाल हो रखा है। खैर इस एक्सीडेंट के अंदर भाई किसी की भी जान नहीं जाती तो ये चीज काफी ज्यादा बढ़िया लगती है। मतलब गाड़ी का कितना भी नुकसान हो जाए बट भाई बंदा जो है वो बच जाना चाहिए। अगर आप ऐसी गलती करते हो तो भाई बिल्कुल भी मत करो, क्योंकि आप लोग अपनी जान तो खतरे में डाल ही रहे हो। अगर गाड़ी के अंदर और भी कोई लोग है, फैमिली है, दोस्त है, तो उसकी भी जान जो है आप लोग खतरे में डाल रहे हो और जो बंदा बिल्कुल सही तरीके से आ रहा है उसकी भी जान जो है खतरे में पड़ जाएगी। तो यही था आज का वीडियो। I hope आप लोगों को वीडियो देख करके काफी चीजें समझने को मिली होंगी। और अगर आप लोगों को ऐसे ही और भी बस और ट्रक की या फिर पिकअप ट्रक्स के क्रैशेस देखने हैं और बड़े बड़े एसयूवीज के क्रैशेस देखने हैं तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बता देना। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों के लिए वीडियो जो है वो बना दूं। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।